हमेशा की तरह इस बार की गर्मियां भी बहुत तेज है। रमेश और उसके कुछ साथियों ने चमनलाल के पास एक काम का वादा सर्दियों के मौसम में किया था, जो अब तक पूरा नहीं हुआ है।
रमेश, मुझे तुम ठीक नहीं लग रहे हो, थोड़ी आराम कर लो, उसके बाद आ जाना काम पर।
हमेशा यही बहाने ढूंढते रहो तुम तीनों। सर्दियों में खत्म होने वाले काम अभी तक चल रहा है, सिर्फ तुम आलसियों की वजह से।
ऐसे बात नहीं है सेठ जी, रमेश की तबीयत सच में ही खराब है। इतनी तेज धूप जो है, और वैसे भी काम तो सामान खत्म होने के वजह से रुका था। बिना सामान के हम कैसे काम करते भला।
तुम लोगों से दो शब्द क्या बार कर लिया, तुम तो मुझे ही सुनने लग गए। चुपचाप काम पर लग जाओ।
ऐसे कहते हुए चमनलाल वहां से चला जाता है। सुरेश और गणेश के घर गांव के बीच में है और उनके घरों के पास एक एक पेड़ भी है, इसलिए वो इन गर्मियों भी खुद को संभाल रहे हैं। लेकिन रमेश का घर गांव के घरों से बहुत दूर है और उसके घर के आसपास एक पेड़ भी नहीं है, इसलिए रमेश और उसका परिवार इस गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं।
सेठ जी को गर्मी के बारे में क्या पता दोस्तों, वो तो एसी वाली कार में घूमता है, एसी वाले घर में ही रहता है, और यहाँ पर भी चार चार फैंस चलाते हैं, सिर्फ उनके अकेले के लिए। बात तो तेरी सही है रमेश, लेकिन तू भी अपने घर के पास एक पेड़ या पौधा क्यों नहीं लगाता है? इस गर्मियों में ना सही, अगले किसी ना किसी गर्मियों में छांव देगा ना। वो हमेशा कोशिश करता है, लेकिन गर्मियां आते ही उसके पेड़ पौधे अचानक से सूख जाते हैं। अब बातें बंद करो, वो खड़ूस आ गया तो फिर से बातें सुनना पड़ेगा।
ऐसे तीनों दोस्त फिर से काम पर लग जाते हैं, लेकिन रमेश अपने मन में यही बात सोचता रहता है कि उसके सेठ को भी कभी ना कभी इन गर्मियों का एहसास होना चाहिए। ऐसे रमेश, सुरेश और गणेश शाम तक काम करके अपने अपने घर चले जाते हैं। घर पहुंचने के बाद रमेश हैरान था और खुशी भी, क्योंकि उसकी पत्नी सरला ने अपनी कुछ पुरानी साड़ियों को जोड़कर अपने घर के बाहर एक टेंट बनाया था।
हम सिर्फ देखते ही रहेंगे या कुछ कहेंगे भी? दिन भर गर्मी रहती है, लेकिन रात को थोड़ी सी तो ठंडी हवा जरूर आएगी ना। इसलिए मैं अपने लिए और बच्चों के लिए ये बनाया है। ठंडी हवा भी आएगी और मच्छर से भी बच जाएंगे।
लेकिन इसमें से एक तो नई साड़ी है ना, तुमने अपनी नई साड़ी को इसमें रखकर सिल दिया।
ऐसे कहते हुए रमेश दुखी हो रहा था। सरला उसे समझाकर दुखी होने की बजाय खुश होने को कहती है। ऐसी उनकी वो रात अच्छे से गुजर जाती है। अगले दिन सुबह होते ही गांव में ये ऐलान होता है,
सुनो सुनो और सुनकर निकाल लो। आज सुबह ठीक 10 बजे से लेकर 3 दिन बाद सुबह 10 बजे तक गांव में बिजली नहीं रहेगी।
ये बात सुनकर बिजली के सहारे रहने वालों के होश उड़ जाते हैं। बिजली जाने के कुछ देर बाद ही सारे गांव वाले पेड़ों के नीचे जाकर बैठ जाते हैं। लेकिन चमनलाल तो धनवान है, वो उनके साथ पेड़ के नीचे नहीं बैठ सकता है और ना ही उस गर्मी में रह सकता है। हमेशा एसी में रहने वाले चमनलाल के माथे से अब पसीना आने लगा था। वो और उसका परिवार गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। तभी चमनलाल को रमेश का ख्याल आता है।
थोड़ी देर बिजली ना होने पर इतना बुरा हाल है। पता नहीं वो रमेश हमेशा इस गर्मी में कैसे रह लेता है, या फिर उसके पास परेशान होने के अलावा और कोई रास्ता नहीं होता है।
ऐसे सोचते हुए कठोर चमनलाल भी इस गर्मी में पिघल जाता है। और शाम को काम खत्म होने के बाद रमेश को एक नया पंखा खरीदने के पैसे देता है।
ओए रमेश, इधर आओ। ये कुछ पैसे हैं, इनसे एक नया पंखा खरीद लेना। और याद रहे, ये बात सिर्फ हम दोनों के बीच में ही रहनी चाहिए। मैं सबकी मदद नहीं कर सकता हूँ, कंजूस जो हूँ।
ऐसे एक धनवान को गरीब की तकलीफ का अंदाजा लगते ही अकल आती है और रमेश नए पंखे के नीचे अपने परिवार के साथ सुकून से सो जाता है।
चाणक्यपुर गांव आबादी से भरा हुआ है और वहां के 80% लोग के पास एक बेहतर जिंदगी गुजारने के लिए पैसे हैं। इतना बड़ा गांव, इतना सारे लोग और उनके पास इतने सारे पैसे देखकर एक लालची इंसान किसी भी हद तक जा सकता है।
बेटिया के साथ कहाँ जा रहे हो गजोधर? सब ठीक तो है ना? सब ठीक है यशवंत जी, नंदिनी पास हो गई है ना, उसका डॉक्टर का सर्टिफिकेट लेने के लिए जा रहे हैं। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। तुम्हारे लिए खुश हूँ गजोधर। तुम्हारी आर्थिक स्थिति ठीक ना होने के बावजूद भी तुम अपनी बेटी को डॉक्टर बना ही दिया।
ऐसा होता है चाणक्यपुर वालों का एक दूसरे के साथ बर्ताव। छोटे बड़े सब एक दूसरे की इज्जत करते हैं। ये है डॉक्टर जोला। असल में ये एक साइंटिस्ट है, लेकिन उनकी पागल हरकतों की वजह से इन्हें कोई भी नौकरी नहीं दे रहा था, इसलिए इन्होंने खुद का एक क्लिनिक खोल लिया चाणक्यपुर गांव में। ये डॉक्टर खुद से ही बीमारियों का पैदा करता है और खुद ही उन्हें ठीक करके पैसे कमाते हैं।
तुम पानी की सप्लाई देखते हो ना, ये लो 10,000 रुपए। इस दवाइयाँ अपनी पाइपलाइन में डाल देना, उसके बाद बाकी के 10,000 ले लेना। और ये बात सिर्फ हम तक रहनी चाहिए, वरना तुम जानते हो ना अजम क्या होगा।
डॉक्टर जोला ऐसे ही बीमारियां फैलाते और लगभग आधा गांव बीमार होने के बाद धीरे से एक दवाई बनाकर लोगों को इंजेक्शन लगाकर पैसे कमाते हैं। उस गांव में और भी हॉस्पिटल है, लेकिन बीमारी का इलाज सिर्फ जोला के पास ही होता है, इसलिए सब उसी के पास आते हैं।
पता नहीं हर एक दो महीने बाद हम सबकी तबीयत ऐसे क्यों खराब होती है। अगर डॉक्टर जोला और उनके इंजेक्शन ना होते तो पता नहीं हमारा क्या होता।
बात तो तुम्हारा सही है दोस्त, कभी कभी मेरा सोच खराब हो जाती है। कैसे सिर्फ डॉक्टर जोला को ही उन बीमारियों का इलाज मिल जाता है। खैर जो भी हो, एक अच्छे इंसान के बारे में ऐसे बातें नहीं करनी चाहिए।
ऐसे उस गांव के लोग अपने मन में आए हुए सवालों को भी दबा लेते थे और डॉक्टर जोला पानी में, खाने में और हवा में जहर मिलाकर पैसे कमाता है। उसके इंजेक्शन भी सस्ते नहीं होते हैं। ऐसे डॉक्टर जोला अपनी मनमानी कर रहा होता है, तभी उस गांव में गजोधर की बेटी नंदिनी भी अपना एक छोटा सा क्लिनिक खोल लेती है। हर कोई लोग डॉक्टर जोला के पास जाते थे, लेकिन बचे हुए वो 20% गरीब लोग नंदिनी के पास आते हैं। आप चिंता मत कीजिए दादाजी, आप जानते हैं ना, मैं भी इसी गांव में आप सबके बीच और इन बीमारियों के बीच पाली बड़ी हुई एक गरीब लड़की हूँ। मैं इन बीमारियों का इलाज तो ढूंढ लूंगी और इन बीमारियों की वजह पता भी लगा लूंगी। ऐसे नंदिनी मरीजों से उस बीमारी का सैंपल लेकर उस बीमारी का इलाज ढूंढ लेती है और जोला जिस इंजेक्शन को हजारों रुपए में दे रहा है, नंदिनी उस इंजेक्शन को 100-200 में लगा रही थी।
नंदिनी बेटा, तुमने तो कमाल कर दिया। आज से पहले डॉक्टर जोला के अलावा किसी ने भी इन बीमारियों का इलाज नहीं ढूंढा था।
वो इसलिए क्योंकि ये बीमारियां जानबूझकर फैलाई जा रही है। यशवंत चाचा जी, मैं हर एक को टेस्ट किया है। ये बीमारी हवा, पानी और खाने की वजह से हो रही है। वो बात सुनते ही सबका शक डॉक्टर जोला पर ही जाता है, लेकिन नंदिनी के पिता गजोधर ऐसा सोचना गलत है कहते हैं, क्योंकि डॉक्टर जोला एक लंबे अरसे से उस गांव का इलाज कर रहे हैं।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि डॉक्टर जोला सही या गलत है। मैं ये कह रहा हूँ कि ये काम अगर उनका हुआ भी तो वो अकेले ये काम नहीं कर सकते हैं। पहले हमें उन्हें पकड़ना चाहिए जो हमारे मिल में पानी छोड़ते हैं और हमारे यहाँ खाना बेचते हैं।
गजोधर की बात से सब सहमत होते हैं और सबसे पहले जाकर पानी वाले को पकड़ते ही वो डरकर सारी बात बता देता है और सबके नाम भी बता देता है। उसके बाद गांव वाले उस पानी वाले और खाने वाले को पकड़कर डॉक्टर जोला के पास जाते हैं और सब मिलकर उन तीनों को खूब पीटकर पुलिस वालों के हवाले कर देते हैं।
कैसा जमाना आ गया है, लोग जिंदगियों से व्यापार कर रहे हैं। हमने तो पढ़ा ही नहीं, लेकिन हमारे बच्चे को पढ़ाकर ऐसे धोखे से बचाना चाहिए।
बिल्कुल सही कहा यशवंत चाचा जी आपने। जोला तो चला गया, लेकिन आप सबको एक और इंजेक्शन लेना बाकी है।